दोस्तो नमस्कार मैं राजनित कुमार एक बर्फर आपके सामने हूँ एक नएक वितक सांथ दोस्तो इस जिन्दगी में चाहे कितने भी अर्से गुजर जाए चाहे कितने भी वर्स गुजर जाए चाहे कितना भी समय गुजर जाए इस जीवन की जो छोटी-छोटी बाते होती हैं, वो हमेशा यात हती हैं, इस दिल के अंदर समा के रहती हैं, जैसे अपनी जिन्दगी से हुई पहली मुलकात, पहली मुलकात इंसान भुलाये नहीं भूलता है, चाहे कितना भी समय क्यों न गुजर जाए, वो पहली मुलकात जो उसकी जिंदगी बन जाए, उसके जीवन में सब कुछ सारी खुशियां उस पहली मुलकात से आए, जो उसकी जिंदगी का, उसकी सारी खुशियों का एक आधार बन जाए, वो पहली मुलकात इंसान भुलाए नहीं भूलता है, चाहे वो इस दुनिया का सब कुछ भूल ज वो पहली मुलकात भूलता ही नहीं है सो चलते हैं आज की विद्रफ आज की विद्रफ है पहली मुलकात तन भीगा था, तन भीगा था, तन भीगा था, पर दिल में अगनी जल रही थी मैं तुम्हें एक टक देखता रहा गया, मेरी धड़कने मचल रही थी एक बिजली गीरी मेरे मन पर, फिर मेरा ये मन संभल पाया नहीं उलजा तुम्हारी निगाहों में ऐसे, तुम बिन दो कदम भी चल पाया नहीं अरसे गुजरे इस बात के लेकिन, अरसे गुजरे इस बात के लेकिन, लगता है जैसे एक कल की ही बात हो अरसे गुजरे इस बात के लेकिन, लगता है जैसे एक कल की ही बात हो पता ना चला कैसे कटाए वक्त जबसे तुम जिन्दगी में तुम मेरे साथ हो पता ना चला कैसे कटाए वक्त जबसे जिन्दगी में तुम मेरे साथ हो फिर कभी वैसे हरसा नहीं अंबर फिर कभी वैसे हरसा नहीं अंबर फिर कभी वैसे हरसा नहीं अंबर फिर लग कभी वैसी बरसात हुई मैं भीग रहा था तुम छतरी में थी जब हमारी पहली मुलाकात हुई दोस्तो ये मेरी कविता है प्लीज मुझे बताएगा आपको ये कविता कैसे लगी इस कविता को लाइक कीजिए इसे शेयर कीजिए इसमें कॉमेंट कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आकन प्रेस कीजिए ताकि अगली बार जब नई कविता अफ्लोड करू आपको फर्टिफिकेशन मिल सके प्लीज बताएगा आपकी जिन्दगी से आपकी पहली मुलकात कहां हुई कैसे हुई अपना और अपनों का खूब ख्याल लखिएगा धन्यवाद